दोस्तों, इस वीडियो हम बात करेंगे bonfida के फिडा कॉइन के प्राइस मूवमेंट के बारे में, एंट्री लेवल्स, अपडेटेड लेवल्स और आने वाले दिनों में इस कॉइन के टारगेट्स क्या रहेंगे। करंटली कॉइन 0.278 पर ट्रेड कर रहा है। रिसेंटली इस कॉइन में एक अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिला था, अच्छा ब्रेकआउट जहां पर 40 वाले लेवल से इस कॉइन में डंप देखने को मिल रहा है। उस लेवल से एक अच्छा खासा 30% से ज़्यादा का करेक्शन देखने को मिल रहा है, जहाँ पर एक अच्छा पोस्ट इस कॉइन के अंदर निकल के आ रही है। 24 कॉइन में एंट्री देख रहे हैं उनके लिए बात करें कौन सा आपके लिए बेस्ट एंट्री पॉइंट्स रहेंगे और आने वाले दिनों में इस कॉइन के टारगेट्स क्या रहेंगे। As a trader long term और शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से किन एरियाज पर नजरें बनाए रख सकते हैं। दूसरा, जिन्होंने अगर इस कॉइन को जल्दीबाजी में रिसेंट मूवमेंट में ऊपर वाले लेवल पर बाई कर लिया है उनका कब तक रिकवर होगा, सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, उनके लिए हमने Premium सर्विस स्टार्ट की है ताकि वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जा सके, crypto queries, updated level, signal share की जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हैं, वो इंस्टा पर DM करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। 0.279 पर अभी कॉइन ट्रेड कर रहा है। 2653 वाला लो अभी इस कॉइन ने बनाया और इससे पहले जो बीटीसी में फ्लक्चुएशन हुई थी, जो बड़ा ड्रॉप देखने को मिला था, वहाँ पर 2603 तक प्राइस चली गई थी। और रिसेंटली इस कॉइन में बड़ा ब्रेकआउट देखने को मिला था, जहां पर 22 ऑफ दिसंबर को, यानी कि आज से 12-13 डेज पहले इस कॉइन ने 46 तक का लेवल ट्राई किया था और एक 48 तक वाला लेवल ट्राई किया था और एक अच्छा खासा मूवमेंट इसकी प्राइस में देखने को मिला था। यहाँ पर अपने लोवेस्ट 1314 वाले लेवल से इस कॉइन ने 200%, 240% से ज़्यादा का मूव लिया था। वहाँ पर भी हमने आपको 45 और 48 पर एग्जिट करवा के और उससे पहले भी हमने आपको सेफ लेवल्स पर एग्जिट करवा के अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट करवाया। जो लोवेस्ट एरिया है जो इस कॉइन ने सितंबर अक्टूबर मंथ में ये थ्री से थ्री वन थ्री सेवन सिक्स और वन फोर के अराउंड ये कॉइन ट्रेड कर रहा था, वहाँ पर हमने आपको लोवेस्ट एरिया पर जब अपॉर्चुनिटी रही क्विक आपको एंट्री शेयर करके क्विक प्रॉफिट्स 1819 तक आपको प्रॉफिट दिलवाए। उसके बाद जिन्होंने शॉर्ट टर्म में होल्ड किया इस कॉइन को 2-3 मंथ 6 मंथ के लिए, उन्होंने 200% तक का प्रॉफिट जनरेट किया। अभी भी अगर उन्होंने उनके पोर्टफोलियो में एड है ये कॉइन सेल नहीं किया है, तो जिनकी बाइंग हमने आपको सितंबर में अक्टूबर मंथ में शेयर की थी, वहाँ से अगर बाई करके रखा हुआ है तो अभी आपके पोर्टफोलियो में इजीली 70 टू 80% से ज़्यादा का प्रॉफिट देखने को मिल रहा होगा। इस कॉइन में हमारी जो लेटेस्ट एंट्री थी वो नवंबर मंथ में भी इस कॉइन में पोस्ट थी। एक बार यहाँ पर अगर बात करें तो ये कॉइन 20 से नीचे नीचे ही ट्रेड करा, तो यहाँ हमने आपको 20 से नीचे ये 22 ऑफ नवंबर को प्राइस आ गई थी। हमारी 20 ऑफ नवंबर को एक वीडियो शेयर किया था, इसमें हमने एंट्री शेयर की थी। यहाँ जब ये मूव कर गया था 24 तक, उसके बाद भी ये लेटेस्ट एंट्री थी हमारी। यहाँ पर हमने इस कॉइन को 20 से नीचे भी बाई करवाया था और हमारा फोकस ऐसे लेवल्स पर रहता है। कोई भी कॉइन जो फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कॉइन है उसमें हम आपको बता देते हैं कि ये कॉइन किस टाइप से मूव करेगा, फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कॉइन है या नहीं है, या जिसकी कॉइन है कितनी कैपिटल लगानी है। मैक्सिमम आपको ट्वेंटी परसेंट कैपिटल ही लगानी है, ये तो हर कॉइन्स के लिए। लेकिन अगर कोई रिस्की कॉइन है जो ऐसा है कि जो बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट करेगा, जिसमें बहुत ज़्यादा पंप एंड डंप के चांसेस हैं, तो उसमें हम आपको आपकी कैपिटल टेन परसेंट से भी कम का एडवाइस करते हैं। तो अभी इस कॉइन में अगर डेली के अंदर सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस एरिया की बात करें तो ज़ीरो पॉइंट टू नाइन का अराउंड ये कॉइन ट्रेड कर रहा है। ज़ीरो पॉइंट टू नाइन इस कॉइन को डेली के अंदर सपोर्ट एरिया, जिससे ऊपर हमें कल की क्लोजिंग देखने को मिली, अभी टू एट का राउंड ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पर अगर ये टू नाइन वाले लेवल को लूज कर देता है तो फिर इससे नीचे टू फाइव वाला सपोर्ट एरिया, ऊपर की तरफ टू नाइन के बाद थ्री फाइव वाले इस कॉइन को रेजिस्टेंस एरिया है, जहाँ से इस कॉइन को अभी उस लेवल को इस कॉइन ने लूज कर दिया। अब बात करते हैं एंट्री की। हमने आपको अभी रिसेंटली जब इस कॉइन में मूवमेंट हुआ था उसके बाद हमारी तरफ से एक वीडियो शेयर किया गया था ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ दिसंबर को, यानी ट्वेंटी टू को इसमें मूवमेंट हुआ था, उसके बाद यहाँ स्टेबल था। हमने आपको वीडियो शेयर किया था, इसमें एंट्री बताई थी कि कहाँ पर आपको एंट्री लेनी, क्योंकि बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि कॉइन जब बॉटम लेवल पर रहता है, जब डंप के अंदर रहता है, वहाँ बाई नहीं करते। मूव कर रहा है, टेन परसेंट मूव कर गया, फिफ्टी परसेंट मूव कर गया, हंड्रेड परसेंट मूव कर गया, फिर उनकी आंखें खुलती है और फिर ऊपर वाले लेवल पर वो बाई कर लेते जल्दीबाजी में। तो हमने आपको इस कॉइन में भी बताया था कि भाई ऊपर वाले लेवल पर four zero, four five, four three के अराउंड ये ट्रेड कर रहा है, यहाँ एंट्री नहीं लेनी है। आपको इस कॉइन में अच्छा करेक्शन देखने को मिल जाएगा, जहाँ पर इजीली थ्री वन थ्री जीरो तक आने के चांसेस रहेंगे। अगर बीटीसी फ्लक्चुएट हो गया तो थोड़ा बहुत और ड्रॉप देखने को मिल जाएगा, थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा सिर्फ। और एंट्री हमने बताई थी ज़ीरो पॉइंट थ्री वन और टू सिक्स की। हमारा जो प्रीवियस वीडियो है bonfida का, वो अगर आप देखेंगे उसमें आपको सारी चीज़ें क्लियर होगी, हमने क्या टारगेट्स बताए थे और क्विक एंट्री आपको जो एक लेटेस्ट एंट्री जो है जिस लेवल पर प्राइस जाने के चांसेस है वो लेवल बताए थे, जहाँ पर थ्री वन तो बताया ही था, सेकंड लेवल हमने ज़ीरो पॉइंट टू सिक्स बताया था, जहाँ पर सेवेंटी थर्टी के रेशियो में आपको एंट्री लेनी थी। तो अभी अगर बात करें तो थ्री वन तो इस कॉइन ने हिट किया ही, टू सिक्स तक प्राइस नहीं गई, टू सिक्स जीरो थ्री से मूव कर गया, क्योंकि टू सिक्स वाला लेवल वो लेवल था जहां अगर बीटीसी फ्लक्चुएट करता है तो टू सिक्स तक आने के चांसेस रहेंगे। अब हम यही चीज़ आपको बताते हैं, क्या चीज़ें रहती है कि टेक्निकल एनालिसिस में हम प्राइस जो है एक प्राइस रेंज रहती है, उस प्राइस रेंज के अराउंड आने के चांसेस रहते हैं। अब हमने आपको टू सिक्स क्यों बताया था, आपको समझ में आ गया होगा कि टू सिक्स जीरो थ्री पर प्राइस गई। कई बार क्या रहता है थोड़ा बहुत ऊपर से मूव कर जाता है, कई बार अब ऐसा एग्जैक्टली तो ये है नहीं कि टू नाइन पर ही हिट करके मूव करेगा, या तो टू सिक्स पर हिट करके ही मूव करेगा, या तो ये कॉइन टू फाइव फाइव तक हिट करता या टू फाइव एट तक हिट करता या टू सिक्स से ऊपर हिट करके मूव मूव कर गया। तो अभी भी हमारे जो सेकेंड लेवल उसकी प्राइस तक नहीं गई है और सेकेंड लेवल की बाई लिमिट आपको लगा के रखनी उसी लेवल पर। दूसरा, जिन्होंने एंट्री नहीं ली है उस टाइम पर एंट्री नहीं ली और अभी भी वेट कर रहे हैं, क्योंकि हमने लेवल आपको बताया था भाई थ्री वन से नीचे आने के चांसेस रहेंगे, तो जो वेट कर रहे थे कि नहीं हम अच्छे लेवल पर कंफर्मेशन में या एक अच्छे सेफ लेवल पर एंट्री लेंगे, उनके लिए और भी थोड़ा डिस्काउंट के अंदर एंट्री मिल रही है। मतलब जहाँ थ्री वन पर एंट्री मिल रही थी वहाँ टू एट पर मिल रही, तो ये भी एक अच्छा सेफ लेवल है। यहाँ से आपको टू एट फाइव पर फर्स्ट एंट्री लेनी है, सॉरी टू एट पर अभी ट्रेड कर रहा है, टू सेवन, टू एट से नीचे नीचे आपको अगर एंट्री मिलती है तो उस लेवल पर आप एंट्री ले सकते हैं। मतलब टू एट पर अभी ट्रेड कर रहा है, टू एट से नीचे टू सेवन फाइव, टू सिक्स तक भी एंट्री मिलती है, सेफ लेवल है। टू एट से नीचे नीचे सेफ लेवल है, टू एट फाइव तक भी सेफ लेवल है, ऐसा कोई बहुत ज़्यादा आपके लिए रिस्की नहीं रहेगा। ये दो चार दिन फ्लक्चुएट फ्लक्चुएशन होगी, बीटीसी में भी इसी टाइप की फ्लक्चुएशन होगी, मतलब दो चार दिन प्राइस आपको two nine, two eight five, two seven ऐसे मूव करते हुए दिखेगी। तो आपको अगर टू एट फाइव तक भी मिलता है एंट्री ले सकते हैं, उससे नीचे नीचे जहां मिलता है अच्छा लेवल है। सेवेंटी परसेंट पार्ट से ही एंट्री लेनी है, सेकंड लेवल आपका टू फाइव लगा कर रखना, बाकी थर्टी परसेंट पार्ट से। यहाँ से जैसे ही मूव करेगा वापस अपनी रैली को कंटिन्यू करेगा, जिसमें ऊपर की तरफ थ्री फाइव वाले रेजिस्टेंस एरिया को जैसे ही ब्रेक करता है तो फिर फोर जीरो तक ट्राई करेगा, जिसमें आपके फर्स्ट और क्विक टारगेट रहेगा थ्री सिक्स वाला लेवल, जो ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से एंट्री लिया उनके लिए zero point three six first target. Second target four zero वाला रहेगा, जहां पर फोर्टी परसेंट पार्ट सेल आउट करना है। फोर फोर वाला लेवल आप शॉर्ट टर्म में टारगेट रख सकते हैं, उससे ऊपर वाला लेवल भी रख सकते हैं जो वन मंथ या उससे थोड़ा बहुत ज़्यादा वेट कर सकते हैं। इसके अलावा जिन्होंने ऊपर बाई किया हुआ है, अगर आपकी बाइंग थ्री फाइव से ऊपर की है तो आपको बाइंग प्राइस पर सेल लिमिट लगा कर रखनी है और रिकवरी पर फोकस करना है। अगर आपकी बाइंग उससे नीचे की है तो जो टारगेट्स मैंने बताए उन टारगेट्स पर एज इट इज़ उस रेशियो में सिक्सटी फोर्टी के रेशियो में सेल लिमिट लगानी है। इसके अलावा जो भी नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, जो जल्दीबाजी में बहुत सारी गलतियां करते हैं, वो हमारी Premium Membership में ज़रूर इनरोल करें। वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जाएगी, crypto queries, updated level, signal share की जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हैं, वो इंस्टा पर डीएम करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। बाकी यहाँ पर बाय और सेल खुद के रिस्क खुद के रिसर्च के हिसाब से करें। यहाँ पर हम कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहे, वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज से है ताकि आपको ओवरऑल कॉइन से रिलेटेड नॉलेज हो सके। वीडियो अच्छा लगा है लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.